समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग से कहा था कि वो उनकी शिक्षा से जुड़े दस्तावेज RTI के तहत सार्वजनिक न करे। दिल्ली विश्वविद्यालय ने ये जानकारी मुख्य सूचना आयुक्त को दी है। सूचना आयोग ने अब दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग से स्मृति ईरानी की शिक्षा से जुड़े सभी दस्तावेज उपलब्ध करवाने के लिए कहा है। सीआईसी ने स्मृति के दस्तावेज मुहैया न कराने पर दिल्ली विश्वविद्यालय को एक और नोटिस जारी किया है। स्मृति ईरानी फिलहाल भारत की टेक्सटाइल मंत्री हैं। स्मृति ईरानी की डिग्री को लेकर तब विवाद उठ गया था जब एक याचिकाकर्ता ने अदालत में दावा किया था कि उन्होंने 2004, 2011 और 2014 में अपनी शैक्षणिक योग्यता अलग अलग बताई है। अप्रैल 2004 में चुनाव आयोग को दिए हलफनामे में स्मृति ईरानी ने कहा था कि उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय से दूरस्थ शिक्षा से बीए किया है। वहीं 2011 में राज्यसभा चुनावों के हलफनामे में स्मृति ईरानी ने खुद को भी कॉम्पार्ट 1 पास बताया था। हालांकि अदालत ने याचिका यह कहकर रद्द कर दी थी कि शिकायत करने में देरी हुई है। फिलहाल स्मृति ईरानी की शैक्षणिक योग्यता को लेकर सीआईसी के समक्ष मामला चल रहा है। याचिकाकर्ता का कहना है कि उन्हें दिल्ली विश्वविद्यालय ने स्मृति की डिग्री से जुड़े दस्तावेज मुहैया नहीं कराए हैं। उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, सबसे जरूरी बात, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को अभी दबाएं और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।